Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 3 EVs chapter 13 sharing our feelings का questionanswer. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर में है कि what kind of problems do people have in old age. तो कौन-कौन से प्रॉब्लम होते हैं पीपल को ओल्ड एज में। आंसर लिखेंगे कि they can not see properly, ठीक है, वो लोग अच्छे से देख नहीं सकते। They can not hear properly, अच्छे से सुन नहीं सकते। They can not eat properly, अच्छे से खा नहीं सकते। They have pain in their knees and other joints. क्या होता है कि उस, उसके जो है ना नीज एंड जो जॉइंट्स होते हैं उसमें पेन होते रहते हैं, ठीक है। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है कि how does Ravi भैया come to know so many things without seeing. तो रवि भैया को कैसे पता लग जाता था बिना देखे, वो कोई भी चीज़ कैसे, अ, पहचान लेते थे, जान लेते थे। तो रवि भैया comes to know so many things by feelings, तो फीलिंग्स के द्वारा। Have you ever needed a stick when, क्या आपको कभी भी स्टिक का ज़रूरत पड़ा है? तो कब? तो नो, कभी ज़रूरत नहीं पड़ा। अगर पड़ा है तो आप लिखेंगे यस, ठीक है। उसके बाद 4 नंबर में है can you think when you may need a stick when we get fracture. तो आपको स्टिक का ज़रूरत कब पड़ सकता है, ठीक है। तो ये लिखना है कि व्हेन वी गेट फ्रैक्चर, जब फ्रैक्चर होगा तब। When we have to climb a rock और अ माउंटेन, जब हम कभी, अ, रॉक या माउंटेन क्लिम्ब करेंगे, चढ़ाई करेंगे तब, ठीक है। How do we help those people who can not see, तो by helping them to cross the road, ठीक है। जो भी, अ, लोग देख नहीं सकते उनका हेल्प आप कैसे करेंगे, तो क्या लिखेंगे answer, by helping them to cross the road, by offering them seat in buses, by helping them in climbing up stairs, ठीक है। सीढ़ी चढ़ने में उसका हेल्प करेंगे, या अगर बस पे बैठे हुए हैं तो उसे आप सीट ऑफर करेंगे, ठीक है, या रोड क्रॉस करने में, इस तरीके से आप उनका हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है by telling them interesting stories, उसे आप इंटरेस्टिंग स्टोरी सुना के भी उसका हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। Is there any member in your family who can not see, speak और हियर, क्या आपके फैमिली में भी ऐसे कोई मेंबर हैं जो कि देख नहीं सकते, ना बोल सकते और ना सुन सकते हैं? Do you know any such person, क्या आप ऐसे किसी भी इंसान को जानते हैं? How do people help them with their work, तो कैसे वो काम करते हैं, ठीक है। तो ये सारा लिखना है, तो नो, ठीक है। तो आप अगर जानते हैं तो उनके बारे में लिखेंगे, नहीं तो नो लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद है 7 नंबर में कि blindfold any one child in the group, one by one the other children come to him और her quietly. The child who is blindfolded has to guess who the other child is by touching him और her. Take care to make any sound. Do you know why?
ठीक है, अब देखिए इसमें क्वेश्चन क्या है। अब इसमें देखिए क्या कहा जा रहा है कि एक ग्रुप बनाना है जिसमें एक ब्लाइंड फोल्ड है, ठीक है, और वो जो है ना एक दूसरे को मतलब कि टच करके पहचानना है, ठीक है, पहचानना है। अगर आप कैसे पहचानेंगे उसे, ठीक है, अगर ब्लाइंड फोल्ड है तो। अब देखिए आंसर लिखेंगे कि this is so because children can recognise one another by the voice. तो वॉइस से पहचानेंगे, टच करके नहीं पहचान सकते। एट नंबर में how many children could recognise the others by touching, तो कितने बच्चे जो है ना टच करके पहचानते हैं, तो two. How many children could recognise the other children by by only hearing them, सिर्फ सुन के पहचानते हैं, तो four. Which was easier of the two, it is it was easier to recognise by hearing, तो क्या है इजी हियरिंग, सुन के पहचानना, ठीक है। How many things can you recognise by only touching, क्या क्या चीज़ आप जो है ना टच करके पहचान सकते हैं, ठीक है, तो clothes, glass, metals, wood etcetera, तो ये सारी चीज़ आप टच करके पहचान सकते हैं, ठीक है। तो आपका जो है ना ये Questionanswer कंप्लीट हो चुका है। तो कैसा लगा आपको पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे channel NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.